नमस्कार दोस्तों इंडिया बोलेगा मैं आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश अधिनस्त सेवाज चैन आयोग की तरफ से आयोजित वन रच्छक व वन जीव रच्छक सामाने चैन परिच्छा में रवीवार को जौनपुल में तीन अलग-अलग केंडरों से एक महिला समें तीन अभ्यर्थियों को इलेक्टरानिक डिवाईस से नकल करते पकड़ा गया सबसे चौकाने वाली घटना परशाद इंटरनेशनल स्कूल पर चटिया इस्थितकेन पर हुई जहां तमाम चेकिंग के बाद भी महिला भ्यर्थी अपने साथ इलेक्टरानिक उपकरड अंदर ले गई कयास लगाया जा रहा है कि इसको वह अपने प्राइवेट पार्ट में साथ लेकर अंदर गई पकड़ी गई महिला भ्यर्थी कल्पना पटेल निवासी रमाईपूर फूलपूर प्रयागराज की रहने वाली है मिटल वह हैंड डिटेक्टर से जाच के बाद भी वह कच्छा तक पहुँच गई परिच्छा सुरू होने के कुछ दिर बाद वह वास शुरूम गई वापस कच्छ में आई तो कान पर दुपट्टा रख लिया आवाज साफ सुनाई दे इसलिए ठंड लगने का हवाला देते हुए कमरे का पंखा बंद करा दिया इसके बाद कुछ भुनबुनाने लगी जिस पर कच्छ निरी चक को सक हुआ दुपट्टा हटाने पर कान में एक छोटी से डिवाइस दिखाई कड़ाई से पूश्टाच में उसने कुर्टी के बाहंग में छिपाया गया स्मार्ट कार्ट भी निकाल दिखाया बताया कि बाहर उसके पती वदेवर खड़े हैं जो फोन से उसको बता रहे थे इसके बाद उन्हें भी पकड़ लिया गया डियाएस ने भी पहुँचकर पूश्टाच की महिला का प्राइवेट पार्ट में ब्लूटूट डिवाइस लेकर जाना चर्चा का विसे बना हुआ है कि यहां से निकल तो आठिया हैं अब बदा चिल्ड आप रखेंगे को लिए अन जहेंगे ना हम पुझा में पुछ भी नहीं किया हम थो जाएगे जे तो मेरे पटके चाओ की नहीं गांबगी अचो बादा हो अगर कुछ वगर नंपार बादे में तो फैसे हम उन्लोंकों लोगों पकड़े थे लिए सब्सक्राइब और उसा कनेक्शन कहां से है क्यासा माइक्रोफोर नगा लिया है वो सारी चित्विश्व ने लिए प्रांटे अंदर है कि में वह समझ में आ गया लेकिन जो उसका कनेक्शन है वो इनकी बॉड़ी में है इनकी बॉड़ी की कनेक्शन है हाँ अब इसको आपरेड को कैसे करते है इसको चलाती जैसे क्या करना था इसको बोड़ी के सका रहेगा तो चला रहेगा नहीं नहीं में बत रहते हैं सर इसका डिवाइस देके कुमर सबसे कुछ ही क्या है जैसे अंफ में होगा रहते हैं यह बत रहते हैं यह बत रहते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पतंद आया है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए